तो आज हम डिस्कस कर रहे हैं elasticity, है ना, मतलब Mechanical Properties of Solid, जिसके अंदर मेन पार्ट कौन सा होता है, elasticity का। तो ये एक One Shot वीडियो है जो कि jee और neet के एस्पायरेंट्स के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होने वाला है। इसके अंदर मैं सारे के सारे कंसेप्ट्स, सारे फॉर्मुलेस और उस पर बेस्ड न्यूमेरिकल्स सॉल्व कर रहा हूँ ताकि आपके कंसेप्ट्स क्लियर हो सके। तो अगर आपको इस वीडियो से वैल्यू मिलती है तो इसे शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं elasticity से। तो किसी भी बॉडी पे अगर आप फोर्स लगाते हो ना, जैसे कोई बॉडी है यहाँ पर और इस पर आपने फोर्स लगाया एफ, तो यहाँ पर दो चीज़ें हो सकती है। जैसे या तो ये मोशन में आ जाए, है ना, भाई चलने लगता है, अपन एल एल एम में ये डिस्कस करते थे, या फिर ये डिफॉर्म हो सकता है। क्या हो सकता है? डिफॉर्म। मतलब ये कहना चाह रहा हूँ आपको कि जैसे आप मानो कि एक सरफेस है ऐसा, है ना, और ये मैंने इसके ऊपर एक ऑब्जेक्ट रख दिया है ऐसा, ठीक है, और मैं कह रहा हूँ कि ये म्यू इक्वल्स टू ज़ीरो है, मतलब स्मूथ सरफेस है। मैं आपको कहता हूँ कि यहाँ से मैंने एक फोर्स लगाना स्टार्ट करा एफ, तो आप कहोगे सर फ्रिक्शन तो है ही नहीं यहाँ पर, ये चलने लगेगा साथ में, है ना। तो आप अपन कह सकते हैं थोड़ी देर बाद ये ऐसा हो जाएगा इधर, फिर थोड़ी देर बाद वापस यहाँ पर आ जाएगा। तो एक्चुअली में ये रेस्ट से ये मोशन में चला गया। किसकी वजह से हुआ ये सब कुछ? ये हुआ इस फोर्स की वजह से। किसकी वजह से? इस फोर्स की वजह से। तो इस फोर्स ने क्या करा, इस बॉडी को एक्सेलरेशन दे दिया, जिसकी वजह से इसके पास वेलोसिटी आई, वेलोसिटी से मोशन होने लगा। बट अब अगर मैं ऐसा कर दूं कि यहाँ पर मेरे पास फिर से एक सरफेस है और इस बार मैंने ये जो ऑब्जेक्ट है मेरा इसको चिपका दिया यहाँ से ग्लू से, मतलब ये ग्लू अटैच कर दी मैंने यहाँ पर, ठीक है। अब ये मूव नहीं हो सकता, बट फोर्स तो मैं फिर भी लगा रहा हूँ, वही फोर्स एफ। तो आपको पता चल रहा है ये थोड़ा सा डिफॉर्म हो जाएगा। क्या हो जाएगा? डिफॉर्म। आप थोड़ी देर बाद देखोगे इसको तो ये कुछ ऐसा हो जाएगा। हम करते भी है ना ऐसा घर पे, ऐसे ऑब्जेक्ट्स होते हैं उसको अगर वो चिपके रहते हैं तो वो ऐसे फोर्स लगाते हैं तो थोड़े टेढ़े मेढ़े हो जाते हैं। तो आपने करा क्या है यहाँ पर, आपने इसको डिफॉर्म कर दिया। डिफॉर्म का मतलब क्या हो रहा है यहाँ पर? डिफॉर्म का मतलब change in configuration, change in configuration. Configuration की दो मत-, मतलब है, एक होता है इसका साइज चेंज करना और एक होता है इसका शेप चेंज करना। दोनों भी साथ में चेंज हो सकते हैं। यहाँ पर क्या हो रहा है, मान लो उसका जो साइज है वो तो कांस्टेंट ही है, है ना, वॉल्यूम कांस्टेंट मतलब साइज कांस्टेंट। यहाँ पर आपने फोर्स इसको ऐसे लगाया, यहाँ पर आपने फोर्स इसको लगाया तो ये ऐसा शेप चेंज कर दिया इसका। क्या हो गया यहाँ पर, शेप चेंज हो गया, तो ये डिफॉर्म हुआ है। ऐसे फोर्सेस को, ऐसे फोर्सेस जो किसी ऑब्जेक्ट का शेप या साइज चेंज कर दे उनको हम बोलते हैं डिफॉर्मिंग फोर्स। क्या कहते हैं? Deforming force.
पता चल रहा है? तो ये वाली फोर्स और ये वाली फोर्स लगाने में तो दोनों सेम ही है, लगा भी कौन रहा है, आप लगा रहे हो, एक्सटर्नल है ये, है ना, क्योंकि आपने लगाई ये फोर्स, बट दोनों के काम अलग अलग है। यहाँ पर ये चला रहा है और यहाँ पर ये शेप को चेंज कर रहा है या फिर साइज को चेंज कर रहा है, ठीक है। तो डिफॉर्मिंग फोर्स की डेफिनेशन क्या हुई? When an external force is supplied to a body which changes its size और शेप, है ना, मतलब कॉन्फ़िगरेशन और बोथ, दोनों भी चेंज हो सकती है, is called deforming force. क्या चीज़ समझ में आ रही है? तो पहली बात तो ये एक्सटर्नल फोर्स होती है, है ना, जो कि साइज और शेप को चेंज करती है, ठीक है।
यार जैसा कि आपको पता है फिजिक्स में थ्योरी कम होती है, हमें क्वेश्चंस की प्रैक्टिस ज़्यादा करनी होती है। बट पता की थ्योरी वगैरह हम वीडियो लेक्चर्स के थ्रू कवर कर लेते हैं, बट जब भी क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते हैं तो बहुत सारे डाउट्स डाउट वहाँ पर हमको आने लगते हैं और उसमें कोई भी नहीं होता है जो हमारी मदद कर सके, हमें उन क्वेश्चंस का आंसर बता सके, न्यूमेरिकल सॉल्व करवा सके। आपकी इसी प्रॉब्लम को दूर करने के लिए अनअकैडमी ने अपने ऐप में लॉन्च किया है नया फीचर आस्क डाउट्स। तो आपको क्या करना है, ऐप को डाउनलोड करना है और वहाँ पर आस्क डाउट्स your doubts पर क्लिक करना है। उसके बाद आपके पास उस क्वेश्चन की इमेज होनी चाहिए, आप डायरेक्टली भी ले सकते हो। तो मेरे पास पहले से है तो उसको मैं चूज़ फ्रॉम गैलरी कर लेता हूँ। तो जैसे ही मैं गैलरी में से उस इमेज को लेके आऊँगा, ये यहाँ पर इसको अपडेट कर दो, अपलोड कर दो। तो यहाँ पर इसको अपलोड कर दो इस तरीके से क्रॉप करके, राइट। तो ये यहाँ पर अपलोड हो रही है। अपलोड होने के बाद आपसे ये पूछेगा कि ये जो क्वेश्चन है वो कौन से सब्जेक्ट का है। लाइक ये क्वेश्चन फिजिक्स का है तो मैं फिजिक्स पर क्लिक कर देता हूँ। कुछ समय आपको वेट करना होगा, उसके बाद ये जस्ट आपको इसका वीडियो सॉल्यूशन भेज देगा। तो हम थोड़ा सा और देखते हैं कितनी देर में ये इसका वीडियो सॉल्यूशन सेंड करता है। I am looking, okay, video solution आ चुका है। आपको व्यू सॉल्यूशन पर क्लिक करना है तो आपका उस क्वेश्चन का वीडियो सॉल्यूशन यानी कि वीडियो प्ले हो चुका है। ठीक है, अब जो स्टूडेंट्स, जो यूजर्स नए हैं अनअकैडमी पर, उनसे यहाँ पर एक कोड पूछा जाएगा। उस कोड के बिना आप डाउट्स नहीं पूछ पाएंगे। तो जब भी आपसे कोड पूछा जाए तो आप डाल देना वहाँ पर Singh Sahab. डिस्क्रिप्शन में मैंने ऐप की लिंक दे रखी है, वहाँ से इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हो जिन्होंने अभी तक नहीं किया है।
अब देखो, जैसे हम देखते हैं ना कि कोई रबर बैंड है, मान लो ये कोई रबर बैंड है आपके पास ऐसा, तो आप क्या करते हो, इसको आप यहाँ से फोर्स लगाते हो, इधर से भी फोर्स लगाते हो, है ना, इसको स्ट्रेच करने के लिए क्या करते हैं हम इसको स्ट्रेच, तो ये ऐसा हो जाता है, यूं हो जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर लाके आपने अभी भी फोर्स लगी रही है, मान लो एफ लगी लगा ही रहे हो आप अभी, ठीक है, बट मैंने इसको वापस ख़त्म कर दिया, मतलब ये फोर्स लगानी मैंने स्टॉप कर दी यहाँ से, तो आप क्या नोटिस करोगे वापस अपनी शेप पर आ जाएगा, है ना, वापस अपनी ये ओरिजिनल है ना, ये, ये ओरिजिनल इसका शेप था जब आपने लगाना फोर्स स्टार्ट करा, उसके बाद आपने स्ट्रेच कर दिया तो ये ऐसा हो गया, लंबा हो गया। अब ये वापस ओरिजिनल पे आ गया जैसे ही आपने डिफॉर्मिंग फोर्स, ये डिफॉर्मिंग फोर्स है जो इसका साइज या शेप चेंज कर रही है, भाई स्ट्रेच कर दिया मतलब शेप्स का साइज चेंज कर दिया, तो ये डिफॉर्मिंग फोर्स हुई। तो जैसे ही आपने डिफॉर्मिंग फोर्स यहाँ से हटाई स्ट्रेच करने के बाद, ये वापस अपनी ओरिजिनल पोजीशन पर आ गया। इसी प्रॉपर्टी को हम बोलते हैं इलास्टिक प्रॉपर्टी। क्या बोलते हैं यार, elasticity.
क्या बोलते हैं? elasticity, ठीक है। मतलब रीगेनिंग ऑफ शेप और size after removal of deforming force. जैसे ही आपने फोर्स लगाना बंद करा, वापस वो अपनी पोजीशन पर आ गया। अब एक्चुअली में देखा जाए तो ये जो फोर्स आपने लगा रखे थे बाहर, आपने जैसे ही उनको छोड़ा तो ये वापस अपनी ओरिजिनल पोजीशन में आ कैसे गया? भाई यहाँ पर भी तो कोई फोर्स लगी होगी जो इसको वापस अपनी ओरिजिनल पोजीशन में लेके आई हो। ऑब्वियसली ऐसा ही हुआ होगा ना, वरना, वरना कैसे आएगी वापस? तो ये फोर्सेस तो आपने लगाई नहीं, तो ये कौन सी फोर्सेस हैं, इनको हम आगे डिस्कस करेंगे। ये होती है stress. क्या होती है? stress. तो अभी तो बस elasticity समझो, elasticity समझ में आई, क्या हुआ, आपने खींचा, छोड़ दिया, वापस अपनी जगह पर आ गया, ये elasticity है। तो डेफिनेशन देख लो इसकी। The property of a material, कोई भी material, by virtue of which it's regain its original configuration, that is shape and size, when external deforming force is removed. वही चीज़ है, आपने स्ट्रेच करा, फिर छोड़ दिया तो वापस ओरिजिनल पोजीशन पे आ गए अपने ओरिजिनल कॉन्फ़िगरेशन पे। तो क्या बोलते हैं ऐसे मटेरियल्स को हम, ऐसी प्रॉपर्टी को हम बोलते हैं elasticity, और ऐसे मटेरियल्स को हम बोलते हैं इलास्टिक मटेरियल्स, है ना। तो जैसे आपका जो रबर है, रबर बैंड, वो इलास्टिक मटेरियल है, है ना, अपनी वापस जो ओरिजिनल अपनी कॉन्फ़िगरेशन थी वो रिगेन कर लेता है, है ना। सबसे लाइव एग्जांपल है ये तो, ठीक है। और अगर ऐसे ऑब्जेक्ट्स ना हुए तो मतलब उसने अपनी जो, अ, शेप है डिफॉर्मेशन रिमूव करने के बाद भी, जैसे आटा होता है ना, जैसे हम आटा गूंदते हैं रोटी के लिए, रोटी बनाने के लिए जो डो होता है, उसमें क्या करते हैं अपन, जैसे आपने उसको गूंद के रख लिया, उसमें आप एक जैसे मुक्का मारो यहाँ पर, तो क्या शेप बन जाता है उस पर एक, वो शेप जैसे आप हाथ वहाँ से हटाओगे मारने के बाद, तो क्या वो शेप वापस ऊपर आ जाएगा, क्या वापस ये फूल जाएगा? नहीं, वहाँ पर निशान छूट जाता है आपका, क्या निशान उधर छूट जाता है। तो इसका मतलब है वो वापस नहीं आया, इसका मतलब वो इलास्टिक नहीं है। तो वो क्या है? वो है प्लास्टिक। क्या है वो? प्लास्टिक। तो प्लास्टिक से मतलब ये नहीं है जो अपन पॉलीथीन्स यूज़ करते हैं या जो भी अपने मटेरियल्स बने रहते हैं वो प्लास्टिक। प्लास्टिक एक प्रॉपर्टी है, है ना। प्लास्टिक एक वाइड रेंज ऑफ मटेरियल्स को बोलते हैं। बात समझ में आ रही है? तो ऐसी प्रॉपर्टीज़ को, मतलब वो अपनी साइज़ को या शेप को रिगेन ना करे, उसको हम क्या बोलते हैं? Plasticity. The property of a material by virtue of which it does not regain its original configuration, does not, that is shape and size, when external deforming force is removed, is called plasticity. तो समझ में आया elasticity और प्लास्टिसिटी क्या होते हैं, ठीक है। अच्छा, अब देखो, अगर मैं बात करता हूँ परफेक्टली इलास्टिक बॉडी, तो ये क्या होती है? क्या लिखा हुआ है? Material which completely regain its original configuration when deforming force is removed. Example के साथ देखो, जैसे मैं आपको कहता हूँ कि एक कोई आपके पास ऑब्जेक्ट है, ये कोई वायर है बहुत पतला सा, और इसकी लेंथ मैं बोल रहा हूँ वन मीटर है, ठीक है। आपने फोर्स लगाई इस पर ऐसे, ठीक है ना, आपने इसको खींचने की कोशिश करी, या आपने फोर्स लगा रहे हो इसको आप, या आप इसको फोर्स लगा रहे हो, ठीक है। अब आपने इसको फोर्स लगाया तो ये मान लो ये इतना पतला हो गया, और ये दो मीटर का हो गया। कितने मीटर का हो गया? दो मीटर का। मैं एग्जैक्ट बात कर रहा हूँ बिल्कुल, है ना। और यहाँ पर भी आप फोर्स अभी लगा ही रहे हो। अब आपने क्या करा, इन फोर्सेस को रिमूव कर दिया, डिफॉर्मिंग फोर्स रिमूव हो गई। तो मैं आपको बोल रहा हूँ अगर ये परफेक्टली इलास्टिक है तो ये वापस अपनी वन मीटर पर आ जाएगा। किस पर आ जाएगा? वन मीटर पर। क्या बात समझ में आ रही है? तो बिल्कुल पूरा का पूरा परफेक्ट इसने अपना जो साइज है या शेप है वो रिगेन कर लिया है। बट ऐसा होता नहीं अक्सर, है ना। ऐसा क्या होता है, जैसे रबर बैंड होता है ना, कोई भी रबर बैंड है तो जैसे वन मीटर का उसको मान लो आप, ये वन मीटर का है तो उसको खींचते हो आप, मान लो दो मीटर का हो गया वो, ठीक है, फिर भी थोड़ा सा प्लास्टिक नेचर इसके अंदर रह जाता है। मतलब वापस जब आएगा नहीं है, आपको लगेगा लगभग लगभग हाँ पूरा कंप्लीट हो गया, आंखों से तो दिखता नहीं है, बट वो ऐसा आएगा थोड़ा सा, मतलब हो सकता है वन पॉइंट वन मीटर ही ये वापस आ सके। तो ये original position, complete original position नहीं है ये, है ना, कंप्लीट और जो आपकी ओरिजिनल कॉन्फ़िगरेशन नहीं है, बट फिर भी आया तो सही वापस। इसका मतलब वहाँ पर इलास्टिक नेचर तो है, elasticity तो है, बट कंप्लीटली नहीं आया, उसलिए परफेक्टली इलास्टिक बॉडी वो नहीं है, ठीक है। तो मटेरियल विच कंप्लीटली रिगेन्स, मतलब हंड्रेड परसेंट वो अपनी, जो ओरिजिनल कॉन्फ़िगरेशन थी उसको रिगेन कर ले, तो क्या बोलते हैं उसको, आपका परफेक्टली इलास्टिक बॉडी कहते हैं। तो एक एग्जाम्पल इसका क्वार्ट्ज, क्वार्ट्ज भी जो है ना, ये भी परफेक्टली इलास्टिक बॉडी नहीं है, बट नियर है बिल्कुल इसके, मतलब आप बोल सकते हो कि हाँ इससे ज़्यादा परफेक्टली इलास्टिक बॉडी अपने को मिलती नहीं है। क्या है वो? क्वार्ट्ज। क्या बात समझ में आ रही है? ये भी परफेक्टली नहीं है बट नियर टू, मतलब मान सकते हो नाइन्टी नाइन परसेंट इतना, ठीक है। तो ये हो गई। अच्छा, तो परफेक्टली प्लास्टिक क्या होता है? परफेक्टली प्लास्टिक ये बोला गया है उल्टा उसका, does not regain its shape even slightly when deforming force is removed. कहने का मतलब ये है कि जैसे आपने यहाँ पे कोई आपके पास एक ऑब्जेक्ट है जो कि वन मीटर का है, इस पे आपने फोर्स लगाई ऐसे और ये अपनी साइज इसने चेंज कर ली, मान लो ये दो मीटर का हो गया, ठीक है। अब आपने यहाँ से फोर्स क्या कर ली, रिमूव कर ली, ये आपने फोर्स अभी लगा रखी थी, आप आपने फोर्स यहाँ से रिमूव कर ली, मतलब डिफॉर्मिंग फोर्स जो थी वो रिमूव कर ली, तो वापस ये वापस अपनी ओरिजिनल कॉन्फ़िगरेशन में जाएगा ही नहीं, थोड़ा सा भी चेंज नहीं होगा। मतलब जैसा था दो मीटर पे आपने फोर्स को छोड़ा था, दो मीटर का दो मीटर ही रह जाएगा। कितना रह जाएगा? दो मीटर का दो मीटर ही। तो इसको हम बोलते हैं परफेक्टली प्लास्टिक, मतलब थोड़ा सा भी इसने पीछे जाने की कोशिश नहीं करी। समझ में आ रही? तो ऐसी बॉडीज भी एग्जिस्ट नहीं करती है आइडियल लाइफ के अंदर। Does not regain its shape even slightly, थोड़ा सा भी चेंज नहीं होता when deforming force is removed, ठीक है। वैसे तो ऐसी बॉडीज एग्जिस्ट नहीं करती है, but near to perfectly plastic body होती है, उसका एग्जांपल है पैराफिन वैक्स, ठीक है। इसको आप जितना करोगे उतना लगभग लगभग हल्का सा वापस आता होगा ये, ऐसा मान सकते हो।
क्या बात समझ में आ रही है? तो उसको हम बोल सकते हैं परफेक्टली प्लास्टिक मटेरियल है। तो अब हम डिस्कस करते हैं कि कॉज ऑफ elasticity है क्या, है ना। अब जैसे मैंने आपको बताया था कि कोई भी आप शेप या साइज़ को चेंज करते हो डिफॉर्मिंग फोर्स की वजह से, तो वापस अपनी शेप पर आ जाता है, है ना। तो कैसे आया भाई? आपने तो कोई वापस उल्टी फोर्स तो लगाई नहीं उसको वापस शेप में लाने के लिए, वो अपने आप ही चला गया। तो इसका कॉज है क्या, elasticity का कॉज है क्या? तो मैंने आपको बताया था stress इसका एक रीज़न रहता है। तो इसको डिटेल में डिस्कस करते हैं कि हो क्या रहा होगा मटेरियल के अंदर। तो देखो, जैसे अगर मैं कोई सॉलिड की बात करता हूँ तो यहाँ पर मैंने सॉलिड के मॉलिक्यूल्स बना दिए ऐसे। ये मैंने सॉलिड के क्या बनाए, मॉलिक्यूल्स, ठीक है, ऐसे, है ना। ये सॉलिड है आपका इस टाइप से। अभी यहाँ पर एफ एक्सटर्नल क्या है, ज़ीरो है। क्या है, ज़ीरो, मतलब मैंने कोई भी एक्सटर्नल फोर्स इस पर नहीं लगाई इस सॉलिड बॉडी पर, ठीक। तो मैं कह सकता हूँ ये जितने भी मॉलिक्यूल्स हैं ये किस में होंगे, अभी इक्विलिब्रियम पर होंगे। क्या बात समझ में आ रही है? सबकी सब किस में, इक्विलिब्रियम कंडीशन पर है। अच्छा, हमको ये पता है कि जो आपका एक एटम होता है या मॉलिक्यूल होता है वो अपने आसपास एक फोर्स लगाता है। क्या लगाता है? अपने नेबरिंग एटम्स पे एक फोर्स लगाता है, जिनको हम बोलते हैं इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स। क्या कहते हैं? इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस। इसको I F बोलता हूँ, ठीक है, I F मतलब इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस। सब एटम्स अपने नेबरिंग एटम्स के अंदर क्या लगाते हैं? इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स लगाते हैं। ये हम सब हमको पता है, केमिस्ट्री में हमने पढ़ा हुआ है, ठीक है। तो इक्विलिब्रियम पोजीशन के अंदर जब इक्विलिब्रियम होता है ना, तब आपकी जो इंटरनल इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस होती है वो मिनिमम होती है। क्या होती है? मिनिमम होती है, ठीक है। तो ये कंडीशन तो बिल्कुल सही है। अब मैंने क्या करा, यहाँ से मैंने एफ एक्सटर्नल लगाना स्टार्ट कर दिया, जिससे इसमें डिफॉर्मेशन है, है ना। तो देखो, मान लेते हैं कि इसका डिस्टेंस शुरू में एक्स नॉट है, यहाँ पर भी एक्स नॉट है, यहाँ पर भी एक्स नॉट है। क्या बात समझ में आ रही है? अब मैंने एफ एक्सटर्नल लगाया तो मान लो ये आपका जो मॉलिक्यूल है ये इधर आ गया डिफॉर्म होकर, क्योंकि आप प्रेस कर रहे हो ना इसको इधर से, तो ये डिफॉर्म होकर इधर आ गया, डिफॉर्म होकर इधर आ गया। तो उल्टा भी कर सकते हो, अगर आपने इसको खींचना स्टार्ट करा तो ये थोड़े से दूर चला जाएगा। बट एक्चुअली में हुआ क्या, ये अपने इक्विलिब्रियम पोजीशन से डिस्टर्ब हो गया। क्या हो गया? डिस्टर्ब हो गया, मतलब अपनी इक्विलिब्रियम पर अब वो नहीं है। क्या बात समझ में आ रही है? जब ऐसी कंडीशन हो जाती है ना, तब आपकी जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस होती है चेंज हो जाती है, है ना, और रिस्टोरिंग फोर्सेस लगने लगती है, रिस्टोरिंग फोर्सेस लगने लगती है अपोजिट डायरेक्शन के अंदर, जो इस मटेरियल को बोलती है कि वापस अपनी ओरिजिनल शेप या साइज के अंदर आओ। तो जैसे आपने फोर्स यहाँ पर लगाई, यहाँ पर इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस आपकी चेंज हुई और restoring force equal and opposite amount में इधर बिल्ड हो गई। क्या बात समझ में आ गई? यहाँ पर एक रिस्टोरिंग फोर्स क्या होती है? रिस्टोरिंग फोर्स जो अपने ऑब्जेक्ट को बोलती है कि अपनी ओरिजिनल पोजीशन को रिस्टोर करो, इसलिए हम क्या बोलते हैं इसको? रिस्टोरिंग फोर्स कहते हैं।
क्या मैं बात समझ में आई? तो जब आप किसी एफ एक्सटर्नल आपने लगा रखा है, वहाँ से उसको छोड़ दिया, तो कौन सी फोर्सेस उसको वापस अपनी पोजीशन पर लेकर आ रही है? ये रिस्टोरिंग फोर्सेस। क्या मैं समझ में आ रही है बात? तो ये कॉस ऑफ elasticity है। अच्छा, अब देखो ये जो रिस्टोरिंग फोर्सेस डेवलप हुई थी ना, इसको अगर आप एरिया से डिवाइड कर दो तो ये क्या हो जाता है? stress हो जाता है। तो जो stress है ना, ये बच्चे समझते हैं कि जो stress होती है किसी बॉडी के अंदर वो आपने लगाई होती है, है ना, क्योंकि मैंने यहाँ पर इधर लगाई, इस पर एफ एक्सटर्नल लगाया, तो इसकी आप ये आपका ये वाला फोर्स है, दिस फोर्स अपॉन एरिया क्या होता है? stress होता है। बट एक्चुअली में ऐसा नहीं है। stress क्या होता है? रिस्टोरिंग फोर्स इस, इस एफ एक्सटर्नल की वजह से ये रिस्टोरिंग फोर्सेस डेवलप हुई है। तो जितनी रिस्टोरिंग फोर्सेस डेवलप हुई अपॉन एरिया, वो क्या होगा? stress होगा। तो when deforming force is applied on a body, आपने डिफॉर्मिंग फोर्स को अप्लाई करा, then the equal restoring forces in opposite direction is developed. ठीक है, जितनी फोर्स से आपने उसको इधर खींचा था तो आपको उतना ही फोर्स वापस लगाना पड़ेगा, तो रिस्टोरिंग फोर्सेस को इक्वल अमाउंट में होना पड़ेगा ताकि वो अपनी पोजीशन पर, अपनी ओरिजिनल कॉन्फ़िगरेशन पर आ सके। Is developed inside the body. This restoring forces per unit area is called stress. क्या बात समझ में आ रही है? रिस्टोरिंग फोर्सेस, ये याद रखना है आपको, ये एफ एक्सटर्नल नहीं है, एफ एक्सटर्नल बाय ए नहीं होता है stress, restoring forces by area होता है क्या आपका stress. क्या बात समझ में आ रही है? stress. तो हम ये कह सकते हैं कि जो stress ही है ना, जो stress है यही हेल्प करती है बॉडी को, helps body regain its shape. क्या बात समझ में आ रही है? तो आपको stress का सिंपल सा डेफिनेशन याद रखना है। stress की वजह से ही वो अपनी वापस उस पोजीशन पर, अपनी ओरिजिनल कॉन्फ़िगरेशन में आ पाती है। क्या बात समझ में आई? अब stress के क्लासिफिकेशन देख लो। अच्छा, पहले फॉर्मूला देख लेते हैं, ये तो बता ही दिया मैंने आपको। stress को रिप्रेजेंट ऐसे करते हैं अपने सिग्मा से। एफ अपॉन ए, ये क्या है? रिस्टोरिंग फोर्सेस, रिस्टोरिंग फोर्सेस। वैसे तो क्या होता है ना, जितनी अपन फोर्स अप्लाई करते हैं ना, क्योंकि इक्वल अमाउंट में रेस्टोरिंग फोर्सेस लगती है, उसलिए अपन सीधा आप, क्योंकि आपको तो ये पता है कि आपने कितनी फोर्स अप्लाई करी है, है ना, हंड्रेड न्यूटन, अंदर कितनी लग रही है हमें पता नहीं है, ऑब्वियसली बात है। आपने कितनी अप्लाई करी है वो हमें पता है, बट हमें ये भी पता है कि रिस्टोरिंग फोर्सेस और जितनी डिफॉर्मिंग फोर्स है वो इक्वल होती है सर्टेन केसेस के अंदर। तो मैक्सिमम टाइम अपन क्या लिखते हैं, एफ अपॉन ए, और एफ क्या है, जितनी आपने लगाई। बात समझ में आ रही है? बट एक्चुअली में ये क्या है, restoring forces, restoring forces upon area. क्या बात समझ में आई? तो ये है, ये एरिया क्या होता है, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन, जो कि परपेंडिकुलर होता है फोर्स के। बात समझ में आई? मतलब अगर ऐसे लग रही है आपकी फोर्स तो ये वाला एरिया है वो, है ना, ये परपेंडिकुलर है यहाँ पर। क्या बात समझ में आ रही है? ऐसा यूनिट क्या होगी भाई, एफ का क्या है न्यूटन, ए का क्या है मीटर स्क्वायर, तो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर को पास्कल भी कहते हैं, तो stress की यूनिट ये आ गई। क्या बात समझ में आ रही है? अच्छा, अब टाइप्स डिस्कस कर लेते हैं। stress की टाइप्स क्या होती है। लॉन्गिट्यूडनल stress, लॉन्गिट्यूडनल stress मतलब कि अगर आपका जो ऑब्जेक्ट है ये एक ही डायमेंशन का है, मतलब वन डायमेंशन का मोशन है, मतलब मान लो एक पतला सा वायर है, तो इसको आप कैसे खींच सकते हो, आप यहाँ से खींच सकते हो ना उसको, ऐसे ऐसे फोर्स लगा के खींच सकते हो। यहाँ से फोर्स लगाना थोड़ा सा मुश्किल है, ठीक है ना, ऐसे कैसे खींचोगे वायर को, ठीक है। तो ये वन डायमेंशन के अंदर आप खींच रहे हो, तो यहाँ पर जो आपकी लेंथ है, जो लेंथ है भाई, लेंथ तो इंक्रीज डिक्रीज हो सकती है, तो यहाँ पर लेंथ आपकी इंक्रीज हो सकती है या फिर डिक्रीज हो सकती है। तो अगर आप चेंज कर रहे हो तो ये वापस आने की कोशिश करेगा। तो जब आप लेंथ को चेंज करते हो, इंक्रीज करते हो, डिक्रीज करते हो, तब जो stress डेवलप होती है तो उसको हम क्या बोलते हैं, लॉन्गिट्यूडनल stress कहते हैं। क्या हमें बात समझ में आ रही है? तो ऐसे हम इसको डिफाइन कर सकते हैं, किसको, लॉन्गिट्यूडनल stress को। और अगर आपको कंप्रेशन बनाना हो, जैसे मान लो मैं आपको बताता हूँ कि लॉन्गिट्यूडनल जो stress होती है वो दो टाइप्स की होती है, एक टेंसाइल stress और एक कंप्रेसिव stress. टेंसाइल stress का मतलब समझना ज़रूरी है कि आपके पास कोई ऑब्जेक्ट है यहाँ पर ऐसे ये, और एक यहाँ पर भी बना देता हूँ मैं। टेंसाइल stress का मतलब आप इसको लंबा कर रहे हो, ऐसे फोर्स लगा रहे हो, और कंप्रेसिव का मतलब आप इसको कंप्रेस कर रहे हो। देखा जाए तो टेंसाइल stress के अंदर जो आपकी लॉन्गिट्यूडनल stress बनेगी वो कैसी बनती है, वो ऐसे बनेगी, किस टाइप से, यूँ, क्योंकि वो ऑब्जेक्ट जो आपका ऑब्जेक्ट है, जो सॉलिड है, वो चाहेगा कि वापस वो अपनी पोजीशन पर आए। तो अगर आप उसको इंक्रीज कर रहे हो लेंथ को, तो आपकी जो टेंसाइल stress है वो कैसी लगेगी, वो अंदर की डायरेक्शन में लगेगी। बट एक्चुअली में आपको याद रखना है हमेशा कि लॉन्गिट्यूडनल stress की टेंसाइल stress और कंप्रेसिव stress, टेंसाइल का मतलब आप उसको खींच रहे हो और कंप्रेसिव stress का मतलब आप उसको कंप्रेस कर रहे हो। क्या बात समझ में आ रही है? तो ये लॉन्गिट्यूडनल stress की डेफिनेशन हो गई। अच्छा, अब हम बात कर लेते हैं टेंजेंशियल stress की। सोच के देखो, अगर मेरे पास कोई ऑब्जेक्ट है, जैसे मैंने एग्जांपल लिया भी था, यहाँ पर कोई ऑब्जेक्ट है और यहाँ पर मैंने इसको ऐसे चिपका रखा है, इस ब्लॉक को मैंने चिपका दिया ऐसे ही हूँ, ठीक है, ये ऐसे टेबल पे पड़ा हुआ है यूँ, ऐसी टेबल पर पड़ा हुआ है ये, यहाँ से मैंने इसको चिपका रखा है बिल्कुल, ठीक है, ये चिपका रखा है मैंने यहाँ से। अब मान के देखो कि यहाँ से अगर मैं इस पर फोर्स लगाई एफ, ठीक है, अब चिपका रखा तो क्या हो जाएगा, ये ये डिफॉर्म हो जाएगा। तो मान लो ये ऐसे हो गया, क्या हो गया ये ऐसे, ठीक है, यूँ हो जाएगा। बात समझ में आ रही है? ये ऐसे, क्योंकि ये तो क्या रहेगा, ये तो चिपका हुआ ना नीचे से, तो ये पॉइंट्स, ये पॉइंट्स, ये पॉइंट्स और पीछे वाला पॉइंट भी क्या रहेगा, सेम रहेगा। ये ऐसे शेप चेंज हो गया इसका, क्या चेंज हो गया, शेप चेंज। तो आपने कैसी लगाई ये फोर्स, टेंजेंशियल फोर्स लगाई। तो टेंजेंशियल फोर्स, भाई शेप तो आपने चेंज करा, तो टेंजेंशियल फोर्स लगाने पर जो आपकी stress डेवलप होती है उसको हम बोलते हैं टेंजेंशियल stress. भाई यहाँ पर भी आप डिफॉर्म तो कर ही रहे हो ना, शेप चेंज हो रहा है, तो उस केस में जो stress लगेगी उसको क्या बोलते हैं, टेंजेंशियल stress. तो यहाँ पर ना आप लेंथ को इंक्रीज कर रहे हो ना साइज को इंक्रीज डिक्रीज कर रहे हो, आप क्या कर रहे हो, बस शेप को चेंज कर रहे हो। क्या बात समझ में आ रही है? तो इसको ऐसे लिख सकते हैं, क्या बात समझ में आई? अच्छा, अब देखो, अगर मैंने बल्क stress का मतलब क्या है, बल्क stress का मतलब ये होता है कि जैसे आपके पास कोई ऑब्जेक्ट है, है ना, ये वाला कोई ऑब्जेक्ट है, आप चारों तरफ से फोर्स लगा रहे हो इस पर ऐसे, या आप एफ एक्सटर्नल लगा रहे हो, मान लो ये दूसरा ऑब्जेक्ट है, ऐसे खींच रहे हो, मान लो इसको ऐसे, तो सब डायरेक्शंस में से जब आप फोर्स लगाते हो तो क्या होता है, वॉल्यूम में चेंज हो जाता है, है ना। जैसे आप कोई बॉल लो, है ना, और बॉल को ऐसे पिचकाते हो यूँ करके, टेनिस बॉल को ऐसे करते हो ऐसे, या रबर की बॉल को ऐसे पिचकाते हो उसको, तो क्या होता है, आप हर जगह से उसमें क्या लगा रहे हो, फोर्स लगा रहे हो, कंप्रेस करने की कोशिश कर रहे हो, तो उसका क्या हो जाता है, उसका वॉल्यूम चेंज हो जाता है। तो इस टाइप के फोर्सेस में जब ऐसी फोर्सेस आप अप्लाई करते हो तब क्या लगती है वहाँ पर, बल्क stress लगती है। क्या बात समझ में आ रही है? तो ये किसकी डेफिनेशन हो गई, बल्क stress की। तो यहाँ पर एक क्वेश्चन आपको गिवन है, क्या बोला जा रहा है कि एक ऑब्जेक्ट है five into two into one metre का, इसकी साइज गिवन है, इसको ग्लू से नीचे सरफेस पे चिपका रखा है, हंड्रेड न्यूटन की फोर्स लग रही है एक थर्टी डिग्री एंगल पर। आपको निकालना है लॉन्गिट्यूडनल stress और टेंजेंशियल stress, ये आपको फाइंड आउट करना है। तो कैसे फाइंड आउट करेंगे, देखो मुझे पता है कि जो stress का एक बेसिक फॉर्मूला है वो क्या है, एफ अपॉन ए है, यही है। अच्छा, अब देखो जब मैं सिग्मा एल की बात करूँगा तो देखो यहाँ से सबसे पहले मैं कंपोनेंट कर लेता हूँ, इसका कंपोनेंट करूँगा तो ये आएगा आपके पास क्या, हंड्रेड कॉस ऑफ थर्टी मतलब रूट थ्री बाई टू, और ऊपर आएगा हंड्रेड साइन ऑफ थर्टी मतलब इंटू हाफ। ये दो कंपोनेंट हो गए इसके, बात समझ में? अच्छा, ध्यान से आपको दिख रहा हो तो ये वाला जो कंपोनेंट है ये क्या करेगा, ये सिग्मा एल प्रोड्यूस करेगा, है ना, क्योंकि इसको खींच रहा होगा ऊपर, इसकी लंबाई को बढ़ा रहा होगा। जबकि ये वाला जो कंपोनेंट है फोर्स का, ये इसको टेंजेंशियली लग रहा है, इस सरफेस पर, इस एरिया पर टेंजेंशियली लग रहा है। ये क्या है, टेंजेंशियल एफ टी, इसको टेंजेंशियल फोर्स बोल देते हैं। तो ये क्या कर रहा होगा, ये आपका सिग्मा टी को इंट्रोड्यूस कर रहा होगा, है ना, क्योंकि इसकी वजह से शेप चेंज होगा, इसकी वजह से साइज चेंज होगा। बात समझ में आ रही है? तो सिग्मा एल के लिए मुझे फोर्स, फोर्स मिल गई क्या, हंड्रेड इंटू हाफ। ये तो लेंथ चेंज नहीं कर सकता, लेंथ तो सिर्फ ये चेंज करेगा, तो ये वाली फोर्स लिखनी पड़ेगी सिग्मा एल के लिए। कितनी हो गई फोर्स, हंड्रेड इंटू हाफ। एरिया कितना है, एरिया अपन क्या लेते हैं, सिग्मा एल, जब लॉन्गिट्यूडनल stress होती है उसके अंदर जो आपका एफ होता है वो हमेशा पैरेलल होता है किसके, एरिया वेक्टर के। तो देखो आपका फोर्स भी ऊपर डायरेक्शन में, एरिया कैसे निकलेगा इसका, ये जो एरिया है ये वाला, इसका एरिया वेक्टर भी कहाँ है, ऊपर डायरेक्शन में ही है। कितना एरिया है, फाइव इंटू टू, तो ये फाइव इंटू टू हो गया। तो आपके पास सिग्मा एल की वैल्यू हो गई। अब सिग्मा टी मुझे निकालना है, सिग्मा टी, सिग्मा टी कैसे निकालेंगे, एफ अपॉन ए। फिर से एफ क्या है इस बार, ये वाली तो आपको सिग्मा टी प्रोड्यूस कर रही होगी, ये वाली तो करेगी नहीं, ये वाली कर रही है, तो hundred root three by two upon area. Area कौन सा होगा इस बार, एरिया इस बार भी यही होगा, और इसीलिए मैंने ये क्वेश्चन लिया है।
एरिया भी कौन सा होगा, जिस सरफेस पर, जिस सरफेस पर टेंजेंशियली, भाई टेंजेंशियल लगती है ना इसकी फोर्स, तो टेंजेंशियल stress के लिए, तो जिस सरफेस पर, जिस एरिया पर आपका जो फोर्स है वो लग रहा है वही वाला एरिया आपको लेना है। तो यहाँ पर आप ये वाला एरिया नहीं लोगे, कौन सा वाला एरिया लोगे, ऊपर वाला एरिया ही लोगे। तो यहाँ पर भी क्या आएगा, फाइव इंटू टू आएगा। तो आप बोल सकते हो इसके केस के अंदर जो आपका एफ वेक्टर होता है टेंजेंशियल फोर्स, वो किसके परपेंडिकुलर होता है, एरिया वेक्टर, क्योंकि एरिया वेक्टर कहाँ है, ऊपर डायरेक्शन में, और आपका फोर्स इस डायरेक्शन में। क्या बात समझ में आई? तो यहाँ पर दोनों केसेस के अंदर फाइव इंटू टू होगा। आप ऐसे मान सकते हो सिंपली कि जो एफ बाय ए होता है ना, इसके अंदर ए तो आपका जो एफ होता है वो तो आपका मतलब लॉन्गिट्यूडनल बल्क इसके हिसाब से चेंज होता रहता है, पर जो ए है ना, ए आपको हमेशा वो लेना है जहाँ पर फोर्स एक्ट कर रही है, फोर्स एक्ट कर रही है। क्या बात समझ में आई? तो यहाँ पर क्या है, फोर्स कहाँ पे एक्ट कर रही है, इसी एरिया पे तो एक्ट कर रही है, बस इसी एरिया पे एक्ट कर रही है, ठीक है। क्या इस एरिया पे एक्ट कर रही है? नहीं, बस इसी एरिया पे एक्ट कर रही है, तो वहाँ पर ले लेना उसको। क्या बात समझ में आती? अच्छा, अब strain क्या है? Strain होता है the ratio of change in configuration to the original configuration. ऐसे समझो, जैसे मान लो आपके पास कोई ऐसा ऑब्जेक्ट है जो कि एल लेंथ का है, यहाँ पर, यहाँ पर आपने फोर्स लगानी इस पर स्टार्ट करी, मान लो इस फोर्स की वजह से ये थोड़ा सा एक्सटेंड हो गया डेल्टा एल, तो जो नई लेंथ आई वो कितनी आई, एल प्लस डेल्टा एल, इतनी नई लेंथ आ गई इसकी। तो ये चेंज कितना हुआ, चेंज अगर मैं निकालना चाहूँ तो चेंज कितना हुआ भाई, एल प्लस डेल्टा एल इसकी फाइनल थी माइनस एल इसकी इनिशियल, तो ये एल से एल कट गया, जो आंसर आया वो डेल्टा एल आया, तो मतलब चेंज डेल्टा एल का आया। तो क्या बोला जाता है strain को, ratio of change in configuration to the original configuration, मतलब delta L upon original configuration कितनी थी, एल थी, तो ये क्या होगा आपका strain होगा। क्या बात समझ में आ रही है? तो ये strain किसमें लिखा मैंने, लॉन्गिट्यूडनल के अंदर, क्योंकि मैं बस लंबाई में चेंज कर रहा हूँ, इंक्रीज या डिक्रीज जो भी है। बात समझ में आ रही है? अगर यहाँ पर आप कंप्रेस कर रहे होते, मान लो आप यहाँ पर कंप्रेस कर रहे होते ऐसे, तो माइनस डेल्टा एल का चेंज आता। बात समझ में आ रही है? तो जो strain है वो डेल्टा एल बाय एल हो गया, ओरिजिनल जो आपका चेंज अपॉन ओरिजिनल। क्या बात समझ में आती है? तो strain को आप लिख सकते हो change in configuration upon original configuration. ऐसा यूनिट इसकी कुछ होती नहीं है, क्योंकि चेंज इन लेंथ क्या होगी भाई, यहाँ पर आप मानो कि आपने इसको दो मीटर से दो पॉइंट वन कर दिया, तो चेंज कितना करा आपने, पॉइंट वन मीटर का, और ओरिजिनल कितना था दो, यही तो चेंज करा आपने। तो यहाँ पर भी ये भी मीटर में, ये भी मीटर में, तो मीटर से मीटर कट गए, और मीटर से मीटर कट गए तो नो यूनिट्स। बात समझ में आ रही है? इसके टाइप्स डिस्कस कर लेते हैं, जैसे stress के करे थे। तो लॉन्गिट्यूडनल strain ये क्या होती है, अगर आप लंबाई को इंक्रीज या डिक्रीज कर दो, ठीक है, तो डेल्टा एल से रिप्रेजेंट करते हैं, क्या लिखते हैं, डेल्टा एल बाय एल। ये आपकी क्या होगी, ये यहाँ पर ये जो ई है ना, ये किसका साइन होता है, strain का, ठीक है, किसका साइन होता है, strain का, एप्सिलॉन। बात समझ में आ रही है? वॉल्यूम strain क्या होता है, वॉल्यूम strain वही, आपने क्या करा, एक वॉल्यूम we का कुछ होगा, आपने इसको कंप्रेस करा हर डायरेक्शन से ऐसे, ठीक है, फोर्स लगा के कंप्रेस करा या एलोंगेट कर दिया जो भी, और नया जो आपके पास आया वॉल्यूम वो ऐसा कुछ आया, इसका वॉल्यूम आया V minus delta V. तो चेंज कितने का हुआ, V minus delta V minus V upon V, तो कितना आ गया minus delta V upon V. ये कब हुआ, जब आपने कंप्रेस करा है। क्या करा है, कंप्रेस करा है। अगर आप इलोंगेट कर देते, क्या कर देते, इलोंगेट कर देते, तो इलोंगेट करने में क्या होता, आपका plus delta V upon V आ जाता। क्या बात समझ में आ रही है? तो ऐसे हम इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास शेयर strain. ये क्या होता है, वही वापस जैसे आपका टेंजेंशियल stress होती है ना, वो क्या करती है, शेयर पैदा करती है। तो देखो जैसे ये वापस मैंने एक ऑब्जेक्ट ले लिया जो कि यहाँ से ऐसे चिपका हुआ है, ठीक है, और मैंने यहाँ पर फोर्स लगाना स्टार्ट करी इधर, ठीक है। तो आप बोलोगे सर ये चिपका हुआ है तो ये ऐसा हो जाएगा कुछ, ठीक है, इसने अपनी शेप को चेंज कर लिया। तो मैं बोल देता हूँ कि इसकी वजह से यहाँ पर ये एक्स आगे चला गया, मैं बोलता हूँ इसका ओरिजिनल ये तो एल ही रहेगा, ठीक है, है ना। इसको मैं बोलता हूँ ये फाई है, क्या है ये, फाई। तो जो आपकी शेयर strain होती है ना, जो आपकी शेयर strain होती है उसको आप लिखते हो एक्स फोर्स की डायरेक्शन में, टेंजेंशियल फोर्स की डायरेक्शन में कितना डिस्प्लेसमेंट हुआ, एक्स अपॉन एल। क्या बात समझ में आ रही है? और इसको आप ऐसे भी देख सकते हो, अगर मैं इस ट्रायंगल को कंसिडर करूँ, इस ट्रायंगल को, तो क्या है, अगर मैं टेन फाइव लिख सकता हूँ ना उसको, टेन फाइव को क्या लिखूंगा, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो ये परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो यहाँ से आपके पास ये वैल्यू भी आ सकती है। क्या बात समझ में आ रही है? और अगर आपका जो एक्स है वो बहुत ही ज़्यादा छोटा है, कितना, बहुत ही ज़्यादा छोटा है, तो आपका जो फाई है वो भी बहुत ज़्यादा छोटा हो जाएगा। और अगर फाई बहुत ज़्यादा छोटा हो जाता है तो आप फाई को, टेन फाई को क्या लिख देते हो, सीधा फाई लिख देते हो, तो फाई इक्वल्स टू अपन लिख सकते हैं एक्स बाई एल। ये क्या है, जब आपने बहुत ही माइन्यूट सा उसको क्या करा है, डिस्प्लेस करा है, ठीक है। अगर अपन ज़्यादा कर देंगे तो ऑब्वियसली आपको ये पूरा निकालना पड़ेगा। क्या बात समझ में आती है? तो ये चीज़ें हैं। अच्छा, इलास्टिक लिमिट क्या होती है? अब देखो, हम किसी ऑब्जेक्ट को खींचते हैं अगर, तो एक लिमिट तक ही वो इलास्टिक रहता है, है ना। एक लिमिट तो मतलब ऐसा नहीं हो सकता ना जैसे आप रबर बैंड उसको खींचते जाओ, खींचते जाओ, खींचते जाओ और वो एक्सटेंड होता चले जाए, ऐसे तो कभी होता नहीं। एक लिमिट तक वो इलास्टिक रहता है, उसके बाद उसके अंदर भी कुछ प्लास्टिक नेचर आ जाता है, है ना। और फिर अगर और ज़्यादा ही खींचो तो उसको आप, तो वो क्या हो जाता है, वो टूट जाता है, ऐसे ही रहता है हमेशा। तो क्या बोला जा रहा है, maximum stress up to which body regains its original configuration upon removal of deforming force. मतलब क्या बोल रहे हैं कि इतनी ज़्यादा बस आप उसको strain दे दो, इतनी ज़्यादा उसको stress दे दो कि वो जब वहाँ पर आप छोड़ दो उस stress को तो वापस अपनी ओरिजिनल पोजीशन में आ जाए। मतलब इस मैक्सिमम stress से आपने थोड़ी सी भी अगर ज़्यादा दी, क्या थोड़ी सी भी stress आपने और ज़्यादा उसमें पैदा हुई, तो वो अपनी ओरिजिनल पोजीशन के अंदर पूरी तरह से वापस नहीं आ पाएगा।
क्या बात समझ में आ रही है? इसको हम बोलते हैं इलास्टिक लिमिट, मतलब elasticity जहाँ तक प्रेजेंट है उसकी लिमिट हो गई है। क्या बात समझ में आ रही है? तो इसी पर बेस्ड है हुक्स लॉ, है ना, इलास्टिक लिमिट पर। देखो क्या क्या लिखा हुआ है, Hooke's law valid under elastic limit. जब तक जो भी आप stress लगा रहे हो, है ना, stress किसकी वजह से आती है, आप डिफॉर्मिंग फोर्स लगा, आप डिफॉर्मिंग फोर्स लगा रहे हो, उसकी वजह से रिस्टोरिंग फोर्सेस डेवलप हो रही है। तो रिस्टोरिंग फोर्सेस अपॉन एरिया क्या होता है, आपका stress होता है। तो आप इतनी stress उसके अंदर पैदा हो जाए कि वो इलास्टिक लिमिट के अंदर ही रहे, तो वहाँ पर हम हुक्स लॉ को लगा सकते हैं। क्या होता है ये हुक्स लॉ होता है आपका, stress is directly proportional to strain. क्या ये बात समझ में आ रही है? Stress is directly proportional to strain. तो अगर आप प्रोपोर्शनलिटी हटा दोगे बीच में से तो आपके पास आ जाएगा ई, लिख दोगे यहाँ पर। ई क्या होता है? मॉडुलस ऑफ elasticity. क्या होता है? मॉडुलस ऑफ elasticity. क्या चीज़ समझ में आ रही है? जितना ज़्यादा ई होता है ना, उतना ज़्यादा इलास्टिक नेचर होता है। क्या बात समझ में आ रही है? जितना ज़्यादा ई उतना ज़्यादा इलास्टिक नेचर। ठीक है। अच्छा, ये ई जो है ना, ये बस डिपेंड करता है नेचर ऑफ मटेरियल पर। किस पे डिपेंड करता है? नेचर ऑफ मटेरियल पर। तो आपको बस ये क्वेश्चन याद रखनी है, कौन सी वाली? जो ई होता है आपका वो क्या होता है? Stress अपॉन strain. बात समझ में आई? तो ये हम डिस्कस कर लिए। टाइप्स डिस्कस कर लेते हैं। किसके टाइप्स? ई के, मॉडुलस ऑफ elasticity के। इसके टाइप्स डिस्कस कर लेते हैं। आप खींचते कैसे हम बहुत तरीके से खींचते हैं ना। एक तो अपन लॉन्गिट्यूडनल खींच लेते हैं, है ना, तो उसके अंदर क्या elasticity, आपका मॉडुलस ऑफ elasticity होगा। एक बल्क में अपन उसको पूरा कंप्रेस कर देते हैं या उसको पूरा फुला देते हैं, तो उसमें अपन वॉल्यूमेट्रिक आपका जो होता है elasticity उसको डिस्कस करेंगे। ठीक है, और टेंजेंशियल तो होता ही है। तो देखो Young's modulus क्या होता है? Young's modulus मतलब आपने लॉन्गिट्यूडनल stress लगाई होगी जिसकी वजह से लॉन्गिट्यूडनल strain आई। भाई अपन क्या लिखते हैं, आपका जो ई होता है वो तो होता है stress अपॉन strain, यही तो होता है। तो जो आपका Young's modulus है वो क्या होता है, जब आपने लॉन्गिट्यूडनल stress लगाई तो उसकी वजह से लॉन्गिट्यूडनल strain हुआ, मतलब ऐसे आपने फोर्स लगाई होगी यूँ, है ना, और ये आपका एल है, तो मान लो डेल्टा एल में चेंज हुआ तो मैं क्या लिख सकता हूँ मैं, लॉन्गिट्यूडनल stress कितनी है आपकी, एफ अपॉन ए, ये है लॉन्गिट्यूडनल stress. Strain कितनी है, डेल्टा एल अपॉन एल, यही है। यहाँ से आप लिख सकते हो F upon A into L upon delta L. तो आपके पास यहाँ से वैल्यू आ गई किसकी, y is equals to F into length upon A into delta L. ये क्या है, Young's modulus. बात समझ में आ रही है क्या है ये, Young's modulus. ठीक है, और बल्क मॉडुलस क्या होता है, बस वैसे ही volumetric stress upon volumetric strain. क्या चीज़ समझ में आती है, volumetric stress upon volumetric strain. ठीक है, Shear modulus क्या होता है? शीयर मॉडुलस आपका shear stress upon shear strain, shear stress upon shear strain. तो shear stress भी अपन ने कैलकुलेट करना देखा था और shear strain भी अपन ने अभी कैलकुलेट करा ही था। फाइव से लिखते हैं ना उसको, फाइव टेन फाइव। तो shear stress upon shear strain, इसको रिप्रेजेंट करते हैं नीटा से, ठीक है। बल्क को रिप्रेजेंट करते हैं के से, ठीक बात। अच्छा, तो ये मैंने आपको बता ही दिया कि जो अपन जो वाई है ना, इसमें मैक्सिमम केसेस डिस्कस करते हैं। तो जो वाई है वो कितना होता है, longitudinal stress upon longitudinal strain. तो मैंने आपको बता ही दिया था जो आपका वाई होता है वो फॉर्मूला क्या होता है, F into L upon A into delta L, यही होता है, ठीक है। तो यहाँ पर एक क्वेश्चन गिवन है आपके पास जिसमें ऐसा एक रॉड लटका रखी है, नीचे उस पर एक दस के जी का ब्लॉक लटका रखा है। क्या बात समझ में आ रही? अच्छा, आपको ये बोला जा रहा है कि ये जो पूरी लेंथ है इस रॉड की वो कितनी है, वो है पॉइंट वन मीटर। कितनी है? पॉइंट वन मीटर, ठीक। आपको निकालना है डेल्टा एल, ये लटका रखा है तो डेल्टा एल निकालना है। इसको मान लो ये मासलेस है, क्या है ये? मासलेस है। ये दस के जी का ब्लॉक यहाँ पर लटका रखा है। अब डेल्टा एल निकालना है तो क्या होता है फॉर्मूला, एफ क्या होता है, Y is equals to F into L upon A into delta L, यही होता है। अब देखो वाई मुझे दिया हुआ है ऑलरेडी, एफ मुझे पता है कि हाँ ये तो क्या है, टेंशन है, क्योंकि यहाँ पे तो अगर सौ न्यूटन का फोर्स नीचे लग रहा है तो टेंशन ऊपर सौ न्यूटन लग रही होगी, मतलब यहाँ पर जो फोर्स होगी वो सौ न्यूटन होगी। तो यहाँ पर ये कितनी हो गई आपकी फोर्स, फोर्स सौ न्यूटन हो गई। एल क्या है, एल भी मुझे पता है पॉइंट वन मीटर, एरिया कितना है, एरिया भी मुझे गिवन है, डेल्टा एल मुझे पता नहीं जो कि निकालना है, तो यहाँ से निकाल लो। डेल्टा एल कितना आ जाएगा, डेल्टा एल आ जाएगा आपके पास F L upon A Y, ये आ जाएगा। तो एफ कितना है, फोर्स है hundred into point one upon area कितना है टेन की power minus seven into Y कितना है two point five into ten to the power कितना टेन। यहाँ से आप कैलकुलेट करोगे तो आपको आंसर आएगा फोर मिलीमीटर। तो फोर मिलीमीटर इसकी जो लेंथ है इसकी रॉड की ये चेंज हो जाएगी, मतलब जो फाइनल लेंथ होगी कितनी होगी, फोर आपका point one metre plus four into ten to the power minus three metre. तो ये आपकी फाइनल लंबाई होगी। नेक्स्ट है हमारे पास elongation of a rod under its own weight. हो क्या रहा है, यहाँ पर ऐसे रॉड टांग रखी है आपने, है ना, ग्रेविटी के अंदर। तो होगा क्या, मैंने एक्सटर्नल फोर्स तो लगाई नहीं कोई, बट इसका खुद की फोर्स तो लग रही होगी नीचे एम जी, इस फोर्स की वजह से उसका खुद का वेट है, इसकी वजह से कितना एलोंगेशन हो रहा है ये मुझे निकालना है। तो बड़ा ईजी है, क्या करेंगे हम, छोटे से एलिमेंट के अंदर क्या निकाल लेते हैं, एलोंगेशन निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर मान लेता हूँ ये अब मेरा रेफरेंस है, ठीक है, ये पूरी लेंथ है कितनी मान लेता हूँ, इसकी एल लेंथ की मान लेता हूँ, और आपको ये मास एम गिवन है इसका टोटल। आपको ये भी गिवन है कि एम बाई एल क्या है, कांस्टेंट है, मतलब mass by unit length constant है, ठीक है। मैं बोलता हूँ आपको कि एक्स डिस्टेंस में ऊपर गया यहाँ पर और मैंने डी एक्स एलिमेंट को उठाया इधर से, ये मेरा क्या है डी एक्स एलिमेंट, तो ये टोटल कितना हो जाएगा, ये वाला एल माइनस एक्स हो जाएगा, भाई नीचे एक्स तो ये ऊपर एल माइनस एक्स, क्योंकि टोटल लेंथ एल है, ठीक है। अगर मैं इस एलिमेंट पर बात करता हूँ स्पेसिफिकली, तो इस एलिमेंट को बनाता हूँ यहाँ पर ऐसे, ये बना दिया मैंने, ठीक है। कितने लेंथ का है ये, डी एक्स लेंथ का है। मैं इसमें एलोंगेशन निकालना चाहता हूँ, मतलब मान लो डी एल, इसकी लेंथ है डी एक्स, क्योंकि मैंने इतना डी एक्स माना है, और ये डी एल क्या है, चेंज इन लेंथ। क्या बात समझ में? अच्छा, यहाँ पर फोर्स कितनी लग रही है, टेंशन लग रही होगी भाई, इधर कितनी लग रही होगी टेंशन। अगर मैं टेंशन कैलकुलेट करना हो तो मैं क्या करूँगा, जितना वेट इसका है उतना ही तो टेंशन होगी भाई। ऐसा ब्लॉक लटका हुआ ऐसा मान लो आप, ये कितना है नीचे M by L into X into G, कैसे लिखा, ये है आपका मास भाई, ये टोटल एक्स लेंथ का है ना, एम बाई एल आपका कांस्टेंट है, तो M by L into X ये इसका मास हो गया, इंटू जी इसकी ग्रेविटी, मतलब इसका वेट नीचे आ गया। तो इस पर नीचे कितना फोर्स लग रहा होगा, M by L into X into G लग रहा होगा, तो टेंशन भी ऊपर कितना लग रहा होगा, इतना ही लग रहा होगा। तो टेंशन की आपके पास वैल्यू आ गई कितनी, M by L into X into G. तो आपके पास जो नेट इक्वेशन आई वो ऐसी आ गई कि आपके पास एक ब्लॉक है जो कि डी एक्स लेंथ का है, नीचे फोर्स लग रही है M by L into X into G, ये लग रही है, ठीक है। एम जी को मैं बोल देता हूँ वेट है, क्या है ये, वेट, तो यहाँ पर मैं ऐसे कह देता हूँ ये डी एक्स है और नीचे आपके पास फोर्स लग रही है, एम जी को मैं बोल रहा हूँ वेट, तो W upon L into X. अब इसके लिए अगर मुझे एलोंगेशन निकालना हो तो मैं बोलता हूँ D L is equals to F कितना है, ओमेगा, आप, आपका omega plus L into omega upon L, मतलब ओमेगा क्या weight upon L into X into कितना हो गया delta L D X upon D X, मतलब एक्स है ना, लेंथ है ना, ये इस ऑब्जेक्ट की लेंथ है, तो ये लेंथ ऊपर लिख दी। क्या लिख, क्या फॉर्मूला क्या होता था, डेल्टा एल इक्वल्स टू, क्या फॉर्मूला होता था, delta L is equals to F into L upon A Y, यही तो होता है। तो नीचे लिख दिया ए और नीचे लिख दिया वाई। क्या बात समझ में आई? अच्छा, अब मुझे क्या करना है, ये डी एल आ गया मेरे पास छोटे, इस एलिमेंट के अंदर कितना इलोंगेशन हुआ इज इक्वल्स टू ओमेगा, या आपका क्या weight upon L into A into Y into X into D X. Integrate कर दो दोनों साइड टोटल निकालने के लिए। ये क्या हो जाएगा, टोटल एलोंगेशन, मतलब डेल्टा एल हो जाएगा बड़ा वाला, और वही हो जाएगा एक्स कहाँ से कहाँ तक जा रहा है आपका, एक्स जा रहा है जीरो से लेकर एल तक, जीरो से लेकर एल तक, तो जीरो से लेकर एल तक लिख दो ऐसे, आपके पास वैल्यू हो जाएगी ओम, ये आपका weight upon L into A Y into X square by two, zero से लेकर एल, ये आ जाएगा weight upon L into A Y into L square by two. तो ये एल से एक एल कट जाएगा, आपके पास आंसर आएगा ओमेगा, ये weight upon L, weight L into A Y और आगे टू। तो जितना एलोंगेशन हुआ वो कितना होगा, डेल्टा एल इक्वल्स टू आपका वेट कितना, weight into L upon two A Y.
क्या बात समझ में आई? तो इतना एलोंगेशन होगा खुद का हो जाएगा। क्या बात समझ में आई? अच्छा, अब आपको ये बात पता होनी चाहिए यहाँ से कि स्टील और रबर बैंड के अंदर कौन सा ज़्यादा इलास्टिक है। आपको एक बात हमेशा याद रखनी, मैं बताई भी थी आपको कि जैसे जैसे आपका वाई बड़ा होता है ना, वैसे वैसे आपका इलास्टिक नेचर बड़ा होता है। बताया था ना, मॉड्यूलस elasticity जो होती है वो इंक्रीज होती है तो आपका इलास्टिक नेचर बढ़ता है। तो वाई भी क्या है, Young's Modulus, वो भी एक elasticity का मॉड्यूलस ही तो है, तो वो भी बढ़ेगा तो आपका जो ई है वो भी क्या होगा, इलास्टिक, इलास्टिक नेचर जो है वो क्या इंक्रीज हो जाएगा। ठीक है, अब इसमें किसकी बात करते हैं, आपने ले लिया एक जगह स्टील और एक जगह ले लिया आपका रबर बैंड। मान लो ये भी एल लेंथ का लिया आपने स्टील को और रबर बैंड को भी एल लेंथ का लिया। अब इसने आपने कंप्रेस कर यहाँ पे फोर्स लगाया एफ और एफ, यहाँ पर भी इक्वल अमाउंट लगाया एफ और एफ। क्या बता सकते हो कि यहाँ पर चेंज हुआ होगा डेल्टा एल वन का और यहाँ पर चेंज हुआ होगा डेल्टा एल टू का। डेल्टा एल वन और डेल्टा एल टू में से कौन ज़्यादा बड़ा होगा? आप ऑब्वियसली बोल सकते हो सर ऑब्वियसली कि जो रबर है वो ज़्यादा खिंच जाता है तो डेल्टा एल टू बड़ा होगा। तो यहाँ से देख लो, अगर मैं वाई वन निकालना चाहूँ तो मैं लिख सकता हूँ एफ तो मेरी कांस्टेंट है, एल भी मैंने कांस्टेंट लिया दोनों का, ए अपॉन आपका delta L, delta L one होगा इस केस में, वाई टू होगा आपका F into L upon A delta L two. तो देखो आपका जो वाई है, जो वाई है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है किसके, डेल्टा एल के। इसका मतलब है अगर आपका डेल्टा एल टू बड़ा है तो आपका जो वाई टू है वो छोटा है किससे, वाई वन से। तो हम बोल सकते हैं जो वाई टू है वो छोटा है वाई वन से। वाई टू किसका है, वाई रबर बैंड का है, और वाई वन किसका है, स्टील का है। तो आपका जो इलास्टिक, आपका जो Young's Modulus है वो किसका, रबर का कम है। इसका मतलब है इलास्टिक नेचर रबर का क्या है, कम है। बात समझ में आ रही है? तो हम ये कह सकते हैं कि रबर, आपका जो स्टील और रबर बैंड है उसमें से कौन ज़्यादा इलास्टिक है, तो स्टील ज़्यादा इलास्टिक है। क्या बात समझ में आ रही है? तो ऐसा हम इनको कैलकुलेट कर सकते हैं। अब stress strain कर्व क्या होता है इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं फटाफट। देखो ऐसा कुछ होता है। इलास्टिक लिमिट कहाँ तक है, यहाँ तक है। ठीक है, आपने क्या करा, stress को बढ़ाना स्टार्ट करा आपने, अब मतलब आपने डिफॉर्मिंग फोर्स लगाया तो उसकी वजह से strain आया। एक बात हमेशा याद रखना कि हम क्या करते हैं कि डिफॉर्मिंग फोर्स लगाते हैं, उसके वजह से लेंथ में या शेप में या चेंज, उसमें साइज में चेंज होता है, उसकी वजह से strain आता है, और ये strain वापस अपनी ओरिजिनल पोजीशन रिगेन कर सके उसलिए stress डेवलप होता है। क्या डेवलप होता है, stress. तो हम बोल सकते हैं कि strain से stress आया, किससे, strain से stress आया। तो आपने डिफॉर्मेशन फोर्स लगाई, उसकी वजह से stress आया, उसकी वजह से strain आया, और strain की वजह से stress पैदा हुआ। तो यहाँ पर आप क्या कर रहे हो, strain खुद जनरेट कर रहे हो। कैसे जनरेट करोगे, डिफॉर्मिंग फोर्स लगा के। डिफॉर्मिंग फोर्स आप लगा रहे हो तो strain आपका बढ़ता जा रहा है। उसलिए अपन ने एक्स को क्या लिया है, ये इंडिपेंडेंट क्वांटिटी होती है ना यहाँ पर नीचे हमेशा एक्स एक्सिस पे, तो इसलिए strain को अपन ने नीचे लिया है और stress को अपन ने ऊपर लिया, क्योंकि stress जो है वो strain पर डिपेंड करता है। ठीक है, ऐसा है। अब अपन ने जो हुक्स लॉ है ना, जो अपना हुक्स लॉ पढ़ा था वो किस लिए पढ़ा था, अंडर the elastic limit की ही बात हम उसमें करते हैं। तो जब तक आपका ये वाली इक्वेशन ट्रू है, ई इस आपका जो stress है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है Strain के, तब तक तो वो यहाँ तक पॉइंट है, मतलब प्रोपोर्शनल लिमिट। जैसे ही यहाँ से क्रॉस कर जाएगा ना, जैसे ही यहाँ से वो क्रॉस कर जाएगा, उसके बाद क्या होगा कि कम strain पर ही, कम कम stress पर ही ज़्यादा इलोंगेशन होने वाला होगा। बात समझ में आ रही है? जैसे मान लो आपने यहाँ पर इतना, कितना सा कम आपने क्या करा, stress को बढ़ाया, बट देखा जाए तो ये आपका बहुत ज़्यादा बढ़ गया strain, कितना ज़्यादा बढ़ गया, बात समझ में आ रही है? तो यहाँ पर ये आपकी होती है क्या, ये प्रोपोर्शनल लिमिट हो गई, जहाँ पर ये लो वैलिड है, तो देखो ये हुक्स लॉ बना रखा है, यहाँ पर लिख भी रखा है हुक्स लॉ, ठीक है। इसके बाद भी आप इसको तो ज़्यादा आप stress को इंक्रीज करते हो तो यहाँ पर भी क्या होगा, इलास्टिक रीजन में तो रहेगा ही, वापस अपनी ओरिजिनल पोजीशन में आ चुका, आ, आ सकता है, बट उसको टाइम लगेगा। क्या लगेगा? टाइम लगेगा। इसको बोलते हैं इलास्टिक आफ्टर इफेक्ट। क्या कहते हैं? Elastic after effect. But जब आप बी पॉइंट पर पहुंच गए, बी पॉइंट के बाद अगर आप यहाँ से और ज़्यादा stress लगाना स्टार्ट करते हो तो फिर क्या होगा, वो अपनी ओरिजिनल पोजीशन पर वापस नहीं आ पाएगा, थोड़ा सा वहाँ पर परमानेंट डिफॉर्मेशन ज़रूर आएगा। तो यहाँ पर मान लो आप सी पर आ गए, तो सी पर आप आओगे ना तो वापस जब अपनी पोजीशन पर जाता है वो तो ऐसे नीचे की तरफ आएगा यहाँ पर, तो ये होगा परमानेंट डिफॉर्मेशन। क्या बात समझ में आती है? तो ये परमानेंट डिफॉर्मेशन हो गया, तो इसको हम बोलते हैं, ये तो हो गया आपका इलास्टिक लिमिट या यील्ड पॉइंट, ठीक है। ये प्रोपोर्शनल लिमिट क्योंकि यहाँ तक ये वैलिड है आपका हुक्स लॉ, बी तक भी आपका इलास्टिक रीजन ही है, वापस वो अपनी पूरी शेप को रिगेन कर लेगा बट टाइम लगाएगा। यहाँ पर ये बिल्कुल टाइम नहीं लगाएगा, ठीक है। बी से सी चले गए तो क्या होगा, परमानेंट डिफॉर्मेशन उसके अंदर आ जाएगा कुछ ना कुछ, तो मतलब पूरा प्रॉपरली अपने को रिगेन नहीं कर पाएगा, ठीक है। बी से सी चले गए और आप stress बढ़ाते जाओगे तो आपको पता ही है, आप जैसे जैसे stress को बढ़ाते रहते हो तो क्या होता जाता है, वो पतला होता जाता है वायर, है ना, वायर पतला होता जाता है। और आप और बढ़ाते जाओगे बढ़ाते जाओगे बढ़ाते जाओगे तो क्या हो जाएगा, एक पॉइंट ऐसा आएगा कि वो क्या हो जाएगा, फ्रैक्चर हो जाएगा, टूट जाएगा। क्या बात समझ में आ रही है? क्या हो जाता है, टूट जाता है। तो ये stress strain कर्व की आपकी डेफिनेशन है। क्या बात समझ में आ रही है? अब analogy of a rod ऐसा स्प्रिंग देख लेते हैं जल्दी जल्दी। देखो अगर मैं आपको बोलता हूँ कि यहाँ पर ऐसे एक रॉड है, इसका मेरे को ए गिवन है, वाई गिवन है, ठीक है, और मैं फोर्स लगा रहा हूँ यहाँ पर एफ ऐसे, तो रिस्टोरिंग फोर्सेस कैसी डेवलप होती है, ऊपर की डायरेक्शन डेवलप होगी। ऑब्वियसली आप फोर्स नीचे लगा रहे हो डिफॉर्मिंग फोर्स, तो वो ऊपर की तरफ डिफ्लेक्शन होगा। मान लेता हूँ डेल्टा एल यहाँ पर चेंज इन लेंथ होता है। अगर मैं स्प्रिंग के साथ इसको कैलकुलेट करूँ, ये मान लो स्प्रिंग बनाई मैंने ऐसे, है ना, के इसका स्प्रिंग कांस्टेंट है, यहाँ पर मैंने सेम सिमिलर फोर्स लगाई एफ, तो मान लेता हूँ इसमें एक्स का क्या आया, डिफॉर्मेशन आया, ठीक है, एक्स का क्या आया, जैसे यहाँ पर डेल्टा एल में इलोंगेशन आया था वैसे यहाँ पर एक्स का इलोंगेशन आया। तो हम क्या लिखते हैं इस केस में, क्या लिख सकते हैं, वाई इज इक्वल हम लिखते हैं F into L upon A into डेल्टा एल। यहाँ से आपके पास वैल्यू आ गई क्या, यहाँ से हम लिख सकते हैं आपके पास F is equals to A into Y into delta L upon L, ठीक है। और यहाँ से आप क्या लिख सकते हो, ये तो आपको पता ही है क्या होती है, ये F equals to K X होती है। माइनस में आता है क्योंकि हमेशा रिस्टोरिंग फोर्स ऊपर के डायरेक्शन में लगती है, तो यहाँ पर भी आप माइनस लगा ही सकते हो ऑब्वियसली, है ना, ठीक है। अच्छा, यहाँ से हम कंपेयर करें तो हम लिख सकते हैं ये क्या है, ये दोनों तो कांस्टेंट है, ये क्या है, ये दोनों सेम है क्योंकि यहाँ पर भी एलोंगेशन बता रहा है और यहाँ पर भी एलोंगेशन बता रहा है। एफ एफ तो वैसे भी सेम है। ये जो आपका ए वाई अपॉन एल है और ये जो आपका के है, ये भी क्या आ गया, एक तरह से सिमिलर आ गया। तो हम ये बोल सकते हैं कि जो के है उसको आप लिख सकते हो ए वाई अपॉन आपका लेंथ। तो एक रॉड को आप किससे कंपेयर कर सकते हो, एक स्प्रिंग के साथ। क्या बात समझ में आ रही है? तो ऐसे हम कंपैरिजन्स कर सकते हैं। अब ऐसे ही, अब जैसे हम दो रॉड्स आपके अटैच्ड है, मान लो ऐसे दो रॉड्स आपके अटैच्ड है, तो आप क्या बोलोगे, ऐसी दो स्प्रिंग्स यहाँ पर अटैच्ड है, और जब दो स्प्रिंग्स अटैच्ड होती है, जब उसका के इक्विवेलेंट कैसे अपन निकालते हैं वो भी आपको आता है। तो इससे थोड़ा ईजी हो जाता है सॉल्व करना। आपने क्या करा कि रॉड को स्प्रिंग की तरह आप उसको ट्रीट कर रहे हो। क्या बात समझ में आ रही है? ठीक है। इलास्टिक फैटिग क्या होता है, अब देखो ऐसा होता है ना कि जैसे आप कोई एक, एक कोई ऑब्जेक्ट है उस पर बार बार रिपीटेड लोड लगा रहे हो, जैसे ब्रिजेस होते हैं ना, तो ब्रिजेस पे क्या होता है, जैसे दिन में पूरी गाड़ियाँ जा रही है, शाम को वापस वो गायब हो जाती है, तो आप क्या कर रहे हो, सुबह वापस आ जाएगी फिर लोड, फिर शाम को लोड खत्म हो जाएगा ब्रिज के अंदर। तो रिपीटेड लोड हो रहा है ना, बार बार लोडिंग अनलोडिंग लोडिंग अनलोडिंग हो रहा है। इसकी वजह से क्या होता है, जो ब्रिज की जो आपकी स्ट्रेंथ होती है ना वो खत्म हो जाती है। इसलिए हम बोलते हैं कि काफ़ी जो पुराने ब्रिज होते हैं वो टूट जाते हैं। वो क्यों टूट जाते हैं? क्योंकि बार बार रिपीटेड लोडिंग है ना होती ना, लोडिंग अनलोडिंग लोडिंग अनलोडिंग, इसकी वजह से वहाँ पे फैटिग जो होता है वो डेवलप हो जाता है। तो लॉस इन स्ट्रेंथ, उसकी जो मजबूती है वो ख़त्म हो जाती है, इसलिए हमको रिपेयर करना ज़रूरी है। ठीक है, तो कई बार हम देखते हैं जैसे आपके जो ब्रिजेस होते हैं वो टूट जाते हैं, वो इसी वजह से टूटते हैं। किसकी वजह से? इलास्टिक फैटिग की वजह से। क्या बात समझ में आ रही है? अच्छा, तो जब भी हम किसी चीज़ को स्ट्रेस करते हैं है ना, तो वापस अपनी पोजीशन पर आने की कोशिश करता है। इसका मतलब वो अपने ऊपर वर्क डन कर रहा है। वर्क डन करने का मतलब है उसके पास कुछ एनर्जी रही होगी। कौन सी होती है? इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी, जिसको हम स्ट्रेन एनर्जी भी कहते हैं। क्या होता है ये, देखो जैसे अगर मेरे पास कोई रॉड है ऐसी है ना, और उसमें मैं फोर्स लगा रहा हूँ एफ नीचे की तरफ, मैं बोलता हूँ डेल्टा एल मेरा एलोंगेशन हुआ, ये लेंथ इसकी पहले की थी, ए आपको गिवन है, वाई आपको गिवन है। ठीक है, मैं आपको कह रहा हूँ कि मैं ज़ीरो से लेकर एफ तक मैंने धीरे धीरे इसकी फोर्स बढ़ाई है। ठीक, तो वर्क डन अगर मुझे निकालना हो, एनर्जी निकालने का मतलब वर्क डन निकालना, वर्क डन कैसे निकालूंगा, एफ एवरेज इंटू डिस्प्लेसमेंट, ऐसे तो निकालूंगा। अच्छा, ऐसे निकाल लूँगा अगर, तो एफ एवरेज कितना आएगा, जीरो से एफ मतलब एफ बाई टू, नहीं जीरो से एफ और डिवाइडेड बाई टाइम, तो एफ बाई टू हो गया F average into displacement delta L. यहाँ से लिख लो F by two into delta L है ना यहाँ पर, ये इसको लिख सकते हैं half into F by L into L into delta L बाय, या इसको ऐसे मत लिखो, इसको ऐसे लिखो, F by A into A, ताकि ये strain stress बन जाए, into A upon delta L upon L into L, ठीक है, मल्टीप्लाई डिवाइड मल्टीप्लाई डिवाइड, ये क्या हो जाएगा आपका strain stress, ये क्या हो जाएगा आपका strain. तो आपके पास वैल्यू आ गई हाफ इंटू सिग्मा मतलब stress into strain into A into L क्या होता है, वॉल्यूम होता है, तो ये आपके पास आंसर आ गया। तो आप लिख सकते हो जो आपकी strain एनर्जी आई वो कितनी आई, half into stress into strain into volume. क्या बात समझ में आई? और strain एनर्जी डेंसिटी जो होती है ना उसको आप वॉल्यूम से डिवाइड कर देते हो, कितनी आ जाएगी, half into stress into strain. क्या बात समझ में आई? अब यहाँ से आप खेल भी सकते हो, जैसे stress है, है ना, stress जो होता है वो वाई इंटू strain होता है, ये हमको पता है। तो stress को आप ये पुट कर दो यहाँ पे वाई इंटू strain, तो क्या आ जाएगा, half into Y into strain का स्क्वायर आ जाएगा। तो ऐसे करके आप दोनों तरफ वैल्यूज निकाल सकते हो। क्या बात समझ में आई? इसको हम स्प्रिंग से भी कैलकुलेट कर सकते हैं। मान लो आपका जो ये ऐसा है, ये मैंने फोर्स इस पर एफ लगा रहा हूँ इस टाइप से, ठीक है, डेल्टा एल इसका एलोंगेशन हुआ, आपको इसका मास गिवन है, एल गिवन है, क्या गिवन है, एल इसकी लेंथ गिवन है और वाई इसका एरिया, सब कुछ गिवन है, ठीक है। इसको मैं स्प्रिंग से कैलकुलेट करता हूँ, स्प्रिंग से एस टाइप से, तो मैं बोलता हूँ इसमें डेल्टा एक्स एलोंगेशन हुआ जब मैंने फोर्स लगाई, सिमिलर फोर्स लगा रहा हूँ मैं, तो यहाँ पर जो के आता है इसका कितना आएगा, इसके according A Y upon L आएगा, यही आएगा। अच्छा, मैं निकाल सकता हूँ अगर स्प्रिंग के वाइस वाइस में एरिया निकालूँ, आपका जो एनर्जी निकालूँ तो निकाल सकता हूँ हाफ के एक्स स्क्वायर, ये निकलेगा। अच्छा, यहाँ पर क्या होगा, हाफ इंटू के कितना है आपका, के है A Y by L, A Y by L into X square. X क्या है यहाँ पर, डेल्टा एक्स, मतलब ये डेल्टा एल, डेल्टा एल कैसे लिखते हैं हम, डेल्टा लिखते हैं हम F into L upon A into Y, यही लिखते हैं, ऐसे लिखते हैं ना, तो इसको लिख दो F square L square upon A square into Y square. यहाँ से आपके पास वैल्यू आ जाएगी कितनी, half F square L upon A Y. यहाँ से आप पुट करो answer, half into F square upon A square मैंने कर दिया नीचे, ऊपर ए से मल्टीप्लाई कर दिया एल इंटू वाई, ये हो गया, ठीक है। अच्छा, ये क्या होता है, ये होती है आपकी strain stress, stress का whole square into A L upon Y, A L upon Y. ये क्या होता है, ये होता है आपका वॉल्यूम, क्या होता है वॉल्यूम। तो आपके पास आंसर आ गया हाफ इंटू stress का whole square into volume upon Y. अच्छा, वाई क्या होता है, Young's modulus, मतलब stress अपॉन strain, यही तो होता है। तो यहाँ से वैल्यू पुट कर दो, क्या आ जाएगा, हाफ इंटू stress का whole square into volume upon stress into strain.
ये stress से stress कट गया, आपके पास आ गया आंसर हाफ इंटू stress, ऐसे लिखता हूँ उसको, इंटू strain, इसको ऐसे लिखता हूँ इंटू वॉल्यूम। तो ये आंसर आपके पास फिर से आ चुका है स्प्रिंग के केस से भी। क्या बात समझ में आई? तो यहाँ पर जो है हमारा चैप्टर कंप्लीट होता है, ठीक है। इतना ही है बस, सॉलिड्स के अंदर काफ़ी आसान सा चैप्टर है, सब पॉइंट्स अपने डिस्कस करें बारी बारी से, तो इतना ही आपको पढ़ना होगा बस। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय।